आगे के वीडियो में मैंने आपको अन्टमेटिकल एक्सप्रेशन एलजेब्रिक एक्सप्रेशन है और एक्समेशन किया एक बाग छोटा सरीविजा ले लेता हूँ इनसी समय यह algebraic expression है in x-y यह algebraic expression है in y यह algebraic expression है in y यह algebraic expression है in p and q अब मेरे three और question और यह हमारे आजका last topic है कि मैंने कुछ expression आके सामने लिखे हुए है algebraic expression अब in algebraic expression में अगर मैं आपको बुछ हो कि इसके factor क्या होगे just for a reason तो इसके factor क्या x, y 4 के factor निकलेंगे नहीं क्योंकि 4 के साथ कोई unknown number नहीं है इसके factor क्या तो 13 के factor नहीं निकलेंगे minus y square के factor होंगे y and y 13 के factor नहीं होंगे इसका factor होगा y इसका factor होगा 5 y and y इसका factor होगा 4 p and p and q 3 p, q and q इसका factor मिलेगा नहीं यह मैंने आपको factors का reason दिया अब मैं आपको question पूस्टा हूँ कि इन terms में in terms में not constant कौन है और constant कौन है तो meaning समलोग के भी non constant कौन और constant कौन constant कौन जिसके साथ x या y या कोई भी unknown variable नहीं होता देशी बासा में जिसके आगे पीछे कुछ नहीं होता उसको बोलते हैं constant constant जैसे यह 4 constant 13 constant again 13 constant 5 constant non-constant कौन x y इसमे minus y square इसमे minus y plus 5y square इसमे 4p square q minus 3p q square यह हो गये non constant clear हो गया okay constant कौन और non constant कौन अब एक और टॉपिक पर जा रहा हूं है मैं आपको इस टम में coefficient पुछूंगा मैं इसमें पुछता हूं के x का coefficient कौन coefficient of x x coefficient मतलब क्या कि एकस के साथ कौन सा number है x के साथ कौन सा variable है उसको बोलते है coefficient तो इसमें x का coefficient कौन y इसमे x का कोई नहीं क्युक्aster x हा घी नहीं अब मैं बोलता हूं, What is a coefficient of y? इसमें y का coefficient कौन तो y का coefficient कौन x इसमें y का coefficient कौन be careful इसमें y का coefficient कौन actually time क्या रिया है आपको minus y square दिया है अगर मैं minus y square को ऐसा लिखू तो चले minus y into y तो y का coefficient कौन हुआ minus y सीथी तरीके से कि य को किस से multiply करूँगा तो minus y square आएगा तो y को minus y से multiply करूँगा तो minus y square आएगा राइट इसमें y का coefficient कौन minus 1 अगर मैं इसमें कुछ हूँ y का coefficient कौन तो यह 5y square को आप ऐसा लिख सकते हो 5y into y तो अगर यह time में बात हो तो y का coefficient कौन 5y हाँ इसमें पुछू के भी y square का coefficient कौन तो आउन्थर का लिखने का 5 लेकिन मैं y का coefficient पुछू तो 5y इसमें y का coefficient मिलेगा ही नहीं तो कि y ही नहीं अब आपको यह topic बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा मैं एक बार रिपीट कर लेता हूँ आज हमने दो वीडियो बेजा रहा हूँ मैं दो वीडियो में सबसे पहले वीडियो में मैंने आपको बेज रहा हूँ मैंने डूसरे वीडियो में आपको बेजा कि constant कौन होता है non-constant कौन होता है and how we can find out coefficient of different different term आपको आज के topic समझ में आ गये होंगे next वीडियो में मैं आपको आगे के topic बेजूँगा तब तक के लिए take care family में ममी पापा को enjoy करो बहुत कम टाइम देते हैं ममी पापा हमको तो यह must वक्त है उनके साथ बिताने का और एक बात रोज उनसे एक नहीं बात सिखना अगर आप boy character हो तो आप अपने पापा से उनके business के बारे में कोई नहीं चीज या कहीं पर job करते हैं तो job profile के बारे में एक चीज और अगर आप girl character हो तो ममी के रसोई में जाके एक चीज रोज बनाने का सीखना यह आपकी activity होगी हमको गलत समय में बूरे वक्त में भी अगर जो कुछ सीख ले वही होता है इंसान थेंक्यू संदीप सर बबाए